Hello friends, welcome to my YouTube channel. साथियों, आज हम बात करेंगे एसबीआई के सेविंग अकाउंट में मिनिमम बैलेंस कितना रखना चाहिए ताकि बैंक को हमें एक्स्ट्रा पेनल्टी नहीं देनी पड़े। इसके नए नियम क्या हैं, इसकी संपूर्ण जानकारी के लिए दोस्तों वीडियो के एंड तक बने रहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, एसबीआई के सेविंग अकाउंट में मिनिमम बैलेंस की जानकारी के लिए हम यहाँ पर गूगल पर SBI account minimum balance इस तरह से सर्च कर रहे हैं। सर्च करने के बाद में हमें इंटरफेस पर यहाँ पर दिखाई देगा कि basic saving bank deposit account, इस पर हमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में साथियों यहाँ पर इंटरफेस पर कुछ इस तरह से इसकी डिटेल्स शो होंगी। तो अभी यहाँ पर यहाँ पर हम देख रहे हैं एसबीआई का बेसिक सेविंग डिपॉजिट अकाउंट। साथ ही एसबीआई का बेसिक सेविंग अकाउंट होता है, इसमें आपको चेकबुक फैसिलिटी नहीं मिलती है। अगर इसमें मिनिमम मंथली बैलेंस की बात करें तो यहाँ पर आपको मंथ में एवरेज बैलेंस मेंटेन करने की आवश्यकता नहीं है। अगर आप पूरे मंथ के दौरान जीरो बैलेंस भी अपने अकाउंट में रखते हैं तो बैंक आपसे एक्स्ट्रा रुपये वसूल नहीं करेगा। इसी प्रकार इससे हायर अकाउंट जिसमें हमें चेकबुक की फैसिलिटी मिलती है, अगर उसमें मिनिमम बैलेंस की बात करें तो हम यहाँ पर मोर इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर देखिए एसबीआई के सेविंग अकाउंट की जो डिटेल्स है आपको यहाँ पर शो इंटरफेस पर शो कर रही है। इसमें बैंक की तरफ से आपको चेकबुक भी मिलती है। अगर इसमें एवरेज मंथली बैलेंस की बात करें तो इसमें भी आपको एवरेज मंथली बैलेंस रखने की आवश्यकता नहीं है।
तो साथियों, एसबीआई के नए नियम के अनुसार आपको अपने सेविंग अकाउंट में मिनिमम बैलेंस रखने की आवश्यकता नहीं है। अगर आप अपने अकाउंट में मिनिमम बैलेंस ज़ीरो भी रखते हैं तो बैंक आपसे एक्स्ट्रा रुपये वसूल नहीं करेगा। साथियों, आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।